Hello everyone, my name is Shubham Ruhela and welcome uh, to this amazing mastermind session of TLF Creators. TLF Creator, आपके दिमाग में होगा TLF Creator क्या है? सो, मैं आपको बताना चाहता हूँ TLF means The Leadership Factory, एक ऐसी क्रिएटर्स की टीम जो कि इस Network Marketing बिजनेस को, इस ऑनलाइन बिजनेस को इतना ईजी तरीके से कर रही है और एक क्रिएटर बन के कर रही है, सो that हर एक चीज इसकी इंपैक्ट डाल रही है मार्केट में। तो इस सेशन के थ्रू, इस मास्टरमाइंड सेशन के थ्रू मैं कुछ अपने फीडबैक्स देना चाहूंगा कि why FLP is the best opportunity for you और फॉर मी। ये मैं लिखा मैंने यू है, बट मैं यहाँ पे एक्चुअली बताऊंगा कि मुझे क्यों इस बिजनेस के लिए, इस Forever Living Products के लिए हमेशा इतना कन्विक्शन रहता है as compare to other businesses. Businessman का बेटा हूँ तो मेरे को लगता है, मेरे को पता है कि शॉप्स कैसे चलती हैं, इंडस्ट्रीज में क्या क्या काम होता है, कैसे कैसे होता है, बट वो सब चीज़ें भी कंपेरिजन करके मेरे को यही फॉरएवर की अपॉर्चुनिटी क्यों अच्छी लगी, आज इस सेशन में हम वो डिस्कस करेंगे। आप लोग भी अपने वैल्यूएबल फीडबैक दे सकते हो, जैसे जैसे मैं आगे बताऊंगा, मैं आपसे पूछूंगा भी, आपको जो भी लगता है आप डेफिनेटली आगे आके अपना भी फीडबैक आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। सो चलो let's do a quick comparison, क्योंकि ऐसा बोलते हैं कहीं भी पहुंचने के लिए हमें कंपेरिजन करना पड़ेगा। हम किसी से तो लड़ रहे होंगे कहीं ना कहीं, या तो खुद से लड़ रहे हैं या फिर किसी और से लड़ रहे हैं आगे बढ़ने के लिए। तो let's do a quick comparison. देखिए, फॉरएवर के जो एक्चुअल बिजनेस है वो ये है। फॉरएवर का एक्चुअल बिजनेस ये है जो अभी आपके सामने है। आपके आ, अगर आप फॉरएवर ऑलरेडी टू सीसी वगैरह कर चुके हैं, कुछ थोड़ा टाइम हो गया, तो आप सभी को पता होगा ये क्या चीज़ है। ये फॉरएवर के कुछ जेन्युइन प्रोडक्ट्स, ठीक है। आगे चलते हैं। चलो अब मैं बताता हूँ how I clear up my all doubts. जितने भी डाउट्स एक इंसान के सामने आते हैं ना कि यार मैं फॉरएवर करूँ क्या नहीं करूँ, फॉरएवर क्यों करूँ, Network Marketing क्यों करूँ, और भी तो बहुत सारे बिजनेस हैं जो मैं कर सकता हूँ या फिर कर सकती हूँ, बट कैसे मेरा सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए, वो मैं इस सेशन में आपको बताने वाला। चलो let's jump into the session. पहला कंपेरिजन जो हम करते हैं ये क्या है आपके सामने, एक मिठाई की दुकान है, ठीक है। मेरे शॉप के जस्ट पास एक मिठाई की शॉप है, ठीक है। मैं कुछ नहीं किया, मैं जाके उसके पास बैठा, बहुत बढ़िया उसकी दुकान चलती है, बहुत बढ़िया। अब मिठाई की दुकान में आपको क्या लगता है सबसे बड़ी अच्छी अच्छी चीजें क्या होती हैं? चलो कुछ एडवांटेजेस बताओ कि अगर किसी की मिठाई की शॉप है तो उसके लिए क्या एडवांटेज है, कोई बताना चाहेगा?
प्योरिटी।
प्योरिटी, चलिए, और
हर फेस्टिवल में डिमांड होगा उसका।
हर फेस्टिवल में डिमांड होगा, ओके, और
हर तरह का कस्टमर अप्रोच करेगा।
हर तरह का कस्टमर अप्रोच करेगा, चलिए बहुत बढ़िया। और
लोकेशन भी सही होना
कस्टमर उसके
क्वालिटी।
चाहिए।
पास आते हैं, उसको कस्टमर के पास नहीं जाना पड़ता।
फीचर।
कस्टमर उसके पास आता है, ओके, बहुत बढ़िया। और देखिए मास्टरमाइंड सेशन है, बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स आप भी निकाल के दे रहे हो मेरे को। आगे
सीजनल बेस्ड नहीं है, ऑल सीजन चलता है।
ऑल सीजन में चलेगी मिठाई की दुकान, ठीक है, बहुत बढ़िया। और
लोकेशन भी सही होना चाहिए।
लोकेशन सही होना चाहिए, चलिए। और चलिए, आप लोगों ने सब इसकी अच्छाई बताई। अब मैं उस मिठाई वाले का दर्द बताता हूँ। देखिए कितना काम करना पड़ता है एक मिठाई वाले को। पहली बात तो वेराइटीज रखनी पड़ेंगी। मान के चलते हैं आपको काजू कतली खाने का मन है और काजू कतली उसके पास नहीं मिली तो जिंदगी में दोबारा कोई कस्टमर उसके दुकान पर चढ़ेगा नहीं। एम आई राइट? आप भी कभी किस, किसी कस्टमर के पास जाओगे, आपको काजू कतली खानी है, एक शॉप पे आपको नहीं मिली, आप कभी नहीं चढ़ोगे उसके शॉप पे काजू कतली का, मतलब कुछ भी और लेने भी। जिसकी दुकान से आपको काजू कतली मिल गया वहीं जाओगे। मानते हो इस बात को? दूसरी चीज, हमेशा इसको अट्रैक्टिव दिखना पड़ेगा। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि किसी मिठाई की दुकान में आप गए, वहां पे गंदगी हुई तो आप जाओगे? चलो एक बार चले गए, क्या दोबारा कभी जाओगे अगर वहां पे गंदगी हुई तो? तीसरी चीज, इतना मैन पावर लगता है ना इन सब चीज को बनाने में, हालत खराब हो जाती है। हमेशा पीछे भट्टी पे दूध ही निकल, दूध का मावा निकल रहा होता है, कहीं कुछ कहीं कुछ खोया निकल रहा होता है, कुछ कुछ कुछ, मतलब एटलीस्ट एक छोटी सी मिठाई की शॉप में भी आठ से दस, आठ से दस वर्कर चाहिए हमें। मानते हो इस बात को? इसके बाद जो सबसे बड़ी दर्द उसमें, उसने बताया मेरे को दर्द की बात, यार हर मिठाई ना सात दिन के अंदर खराब हो जाती है। तो अगर मैंने काजू कतली पांच किलो बना के अपने काउंटर पर रख दी तो अगले सेवन डेज में मेरे दिमाग में प्रेशर रहता है कि मेरे को इस सात किलो मिठाई को, या फिर जितनी भी बनाई हो उसने दस किलो मिठाई को सात दिन के अंदर अंदर बेचना है। एम आई राइट? ये हमें नहीं दिख रहा बाहर से, हमें तो लग रहा है मिठाई की दुकानें बहुत बढ़िया चल रही है, बट एक्चुअल जो दर्द उसने मेरे को बताया मैं वो आपको बता रहा हूँ। ठीक है, गर्मियों के सीजन में कोई मिठाई नहीं खाता, सीजन्स पे ही खाते हैं। और आजकल तो आपने देखा होगा मिठाइयों का वैसे ही ट्रेंड बहुत कम हो गया है, लोग मिठाइयाँ आजकल कम यूज करते हैं। ठीक है, अब मैं बताना क्या चाहता हूँ यहाँ से, यहाँ से अब एक, एक अब मिठाई वाले का प्रोडक्ट क्या है? मिठाई। हम फॉरएवर वालों का प्रोडक्ट क्या है? फॉरएवर का प्रोडक्ट। क्या हमारे फॉरएवर का प्रोडक्ट सीजनल है? नहीं। क्या हमें कोई मैन पावर की जरूरत है इसको बनाने में? नहीं। इसमें और क्या क्या प्रॉब्लम्स है? क्या हमें हमेशा अट्रैक्टिव दिखने की जरूरत है? नहीं। जो फॉरएवर कर रही है खुद खुद से खुद से कर रही है। क्या हमें ऑल टाइम अवेलेबल रहना पड़ेगा शॉप पे? नहीं। जब मैंने इस मिठाई वाले बिजनेस को अपने फॉरएवर से बिजनेस से कंपेयर किया तो मुझे इतनी अच्छी पॉजिटिव वाइब्स आई कि हमें फॉरएवर ही करना चाहिए। मान के चलते हैं कि मेरे पास ये हीट लोशन है, क्या ये सात दिन में खराब हो जाएगी? तीन साल की मैन्युफैक्चरिंग है इसकी, तीन साल में तो बेच ही दूंगा ना। लेकिन वहीं काजू कतली मेरे को सात दिन के अंदर बेचनी ही पड़ेगी, वरना वो खराब हो जाएगी। और ये खराब होने के बाद भी कहीं ना कहीं चल जाएगी, लेकिन वो कहीं नहीं चलेगी। मानते हो इस बात को? समझ में आया थोड़ा सा मैं क्या कंपैरिजन करके दिखाना चाहता हूँ आपको कि अगर आपके दिमाग में कभी भी ऐसा भी लग रहा है ना कि यार फॉरएवर से इजी तो और सारे बिजनेस होते हैं, तो देखो फॉरएवर के अलावा जो बिजनेस है उसमें क्या हो रहा है।
ठीक है। दूसरी चीज, अगर यहाँ पे आपकी मिठाई की दुकान आपने मान के चलिए एक लोकेशन में मिठाई की दुकान खोल ली, आपकी मिठाई हर बार बनाते हो, बिकती नहीं है, क्या करोगे, किससे कहोगे? You don't have anybody आप किसी से अपना दुख दर्द शेयर कर पाओ। But in Forever Living Products you have a upline, you have a company customer care, जिससे आप अपनी दुख दर्द बांट सकते हो। तो ये चीज जब मैं कंपेयर करता हूँ तो मुझे बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, इसके अलावा कोई और पॉइंट मतलब ऐड करना चाहेगा इस चीज में, वरना फिर हम नेक्स्ट पे चलते हैं। किसी के दिमाग में कुछ भी पॉइंट आ रहा हो, क्योंकि ये मास्टरमाइंड सेशन है, अपना दिमाग के घोड़े दौड़ाइए कि क्या कंपेरिजन हो सकता है एक मिठाई वाले में एक फॉरएवर वाले में।
एम्प्लॉय रिटेंशन करने के लिए भी तकलीफ जाएगी।
बहुत ही शानदार पॉइंट है, बहुत शानदार पॉइंट। मान के चले एक कोई रावत मिठाई वाला है और उसका कोई एक चंदू नाम का <clears throat> बंदा है जो कि काजू कतली बहुत अच्छी बनाता है। वेदांती जी ने बिल्कुल सही कहा, वो पंद्रह हजार रुपये ले रहा है, उसकी डिमांड चलेगी मैं पच्चीस हजार लूंगा वरना नहीं बनाऊंगा। और वो रावत वाला ना ढूंढता रहेगा, हाथ जोड़ेगा उसको कि भाई प्लीज यार तू ही आ जा, क्योंकि लोगों को काजू कतली तेरे हाथ की पसंद है। बट क्या हम बाउंड हैं यहाँ पे? हमें कैसा भी प्रेशर है? नहीं है। तो वेरी गुड वेदांती जी, बहुत अच्छा पॉइंट लगा मुझे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब ये किसकी दुकान है?
जनरल स्टोर है, मेडिसिन शॉप है।
Grocery store.
जनरल स्टोर है। ये जनरल जनरल स्टोर है एक तरह से, है ना, परचून की दुकान जिसे कह सकते हैं हिंदी में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स है ना वो हर एक वैरायटी के हिसाब से रखे हैं। नीचे हॉर्लिक्स रखे हैं, ये बड़े लोग नहीं पी सकते, बट हमारा एलोवेरा हर कोई पी सकता है, छोटे से बड़ा हर कोई पी सकता है। मानते हो इस बात को? दूसरी चीज, इनकी भी एक्सपायरी होती है, मान के चलते हो एक साल की एक्सपायरी सबकी होती है, एक साल बाद ये भी खराब हो सकते हैं। खैर हमारे प्रोडक्ट्स भी खराब हो जाते हैं, इसमें कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है। दूसरी चीज, जो ये जैम्स इधर टंग रहे हैं ना, आप देख सकते हो जैम्स टंग रहे हैं, कुरकुरे टंग रहे हैं, इनका मार्जिन इतना कम है ना, मैं आपको बता नहीं सकता। <clears throat> अब इसका भी मैं उसके पास गया, वैसे ये मैंने तो गूगल से उठाई है पिक्चर, बट मैं जब एक जनरल स्टोर वाले के पास गया तो उसने बताया कि भाई एक कुरकुरे की जो लड़ी होती है ना, जो पाँच रुपए की आती है, है ना, बारह पीसेस की कितने की आती है? फिफ्टी सिक्स रुपए की। बारह पीसेस की अगर पांच रुपए वाला एक कुरकुरा है और बारह पीस एक लड़ी जो आती है पूरी की पूरी, आपने देखा होगा दुकान के बाहर टंगी रहती है जो, है ना, वो पांच रुपए के हिसाब से साठ रुपए की आती है अगर हम कोई लेंगे, लेकिन उसको पड़ती है छप्पन रुपए की। मतलब वो बंदा उन बारह पांच पांच रुपए वाले कुरकुरे को बेचने के लिए जितना टाइम लगा रहा था तो लगा ही रहा है, लेकिन कितना प्रॉफिट हो रहा है उसको सिर्फ चार रुपए। और हमारा कोई भी एक प्रोडक्ट बेच लेना दो सौ तीन सौ से कम तो मार्जिन है ही नहीं। मैं कह रहा हूँ एलो टर्म भी बेचोगे ना उसमें भी आपको मार्जिन ज्यादा ही मिल जाएगा उससे, अरे वो भी एक वन टाइम है।
तो जब मैंने उससे बात पूछी ना कि कि यार इसमें तेरे को सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम उसको यहाँ पे ये होती है कि यार वेराइटीज ही नहीं रख पाते हम। मैंने कहा क्यों? हर कोई बंदा कुछ नई चीज माँगता है। अभी उसने मान के चलें कि किसान का जैम रखा है, अब कोई दूसरा बंदा है भैया अमूल का जैम चाहिए मेरे को, तो किसान का मैं खाता ही नहीं हूँ। अब वो परेशान, उसने दही रखना स्टार्ट करी अमूल की, कहता मेरे को तो मदर डेयरी की दही चाहिए यार। तो सोचिए कितना ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट और कितना ज्यादा प्रेशर है एक जनरल स्टोर वाले के, उसको कितनी वेराइटीज तो पहले याद रखनी पड़ेगी, उसको स्टॉक करना पड़ेगा और एक्सपायरी से पहले बेचना पड़ेगा। बट हमारे पास क्या है भाई, तीन एलोवेरा है हमारे पास, येलो, नेक्टर, पीचीज और मैंगो, चार हैं, इसी के अंदर ही खेल है, ज्यादा है ही नहीं वैरायटी। हनी सिर्फ एक है, यही लेना पड़ेगा वरना इसके अलावा कुछ नहीं है। डिफरेंस देखो, प्रेशर कहाँ है, एक हनी तो बेचना है, और उसके पास अगर उसने हनी रख लिया, डाबर का भी रखेगा, पतंजलि का भी रखेगा, इसका भी रखेगा, फिर भी कस्टमर कह रहा है, फिर भी कस्टमर कोई ऐसी कंपनी आके बोल देगा जो उसके पास होगा ही नहीं। तो सोचो कितना दिल, दिल टूटता होगा उसका। ये जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ ना, ये एक्चुअल उन शॉपकीपर्स की एक्चुअल बातें हैं जो मैंने उनसे आके पूछा कि मैंने कहा बढ़िया चल रहा है वो सब ठीक है, इसकी डार्क रियलिटी बता मेरे को। मैं डार्क रियलिटी उन्होंने बताई ये चीज़ें। तो इट्स नॉट ईजी कि इतनी सारी वेराइटीज रख पाना एक छोटे से जनरल स्टोर पे, क्योंकि हर कोई कुछ और माँगता है। अब जैसे मान के चलते हैं इसी फोटो में नीचे आप हॉर्लिक्स देख रहे होंगे, अब एक सर फिर आएगा मेरे को तो बॉर्नवीटा चाहिए, ये बंदा चलो बॉर्नवीटा रख लेगा, एक सर फिर आएगा मेरे को तो और कुछ चाहिए, सेरेलैक चाहिए मेरे को तो, या फिर मेरे को तो बूस्ट चाहिए। तो वेराइटीज बहुत सारी रख पाना is impossible for a general store. यहीं पे ही हमारे पास क्या है, म्यूट कर लीजिए, यहीं पे हमारे पास क्या है कि हमारे पास कुछ ही वेराइटीज हैं, हमें उसी में खेलना है और पूरी पूरी मार्केटिंग प्लान और पूरा प्रोडक्ट हमारा उसी में घूम रहा है। तो प्रेशर लेने की बात नहीं है कि यार ये भी लेना है, ये भी लेना है, ये भी लेना है, कुछ सेलेक्टेड प्रोडक्ट्स हैं, यही काम आते हैं और उसी को हम कर रहे हैं। ठीक है, have you got the point इसका? चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब आती है एक बुक स्टोर की बात। एक बुक स्टोर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है? मैं उसके पास गया, लोगों को बहुत अच्छा दिख रहा है कि हाँ बुक स्टोर है, बढ़िया चलता है, सब कुछ चलता है। एक तो पहली बार बुक्स में मार्जिन कम है, चलो वो भी देखा जाता है। अब भाई साहब मान के चलते हैं इनके पास फिजिक्स की, केमिस्ट्री की एक बुक रखी है जो कि इलेवेंथ क्लास की है। तो सोचिए कितने एक लिमिटेड लोगों के लिए एक चीज हो गई। फिजिक्स की किताब जो केमिस्ट्री की है वो सिर्फ वो ही लोगों के लिए एलिजिबल है जो कि इलेवेंथ क्लास में है और जिन्होंने साइंस साइड ली है, सिर्फ वही उन्हीं की काम की है। क्या कॉमर्स वालों के काम की है वो? नहीं। क्या टेंथ क्लास वाले बच्चों के काम की है? नहीं। क्या कॉलेज वालों के काम की है? नहीं। या फिर किसी भी अलग स्टूडेंट के काम की है वो? नहीं, बिल्कुल नहीं। और हर तीन महीने बाद कोर्स, हर तीन साल बाद कोर्स चेंज होता है, जो इनके पास पुरानी किताबें रहती हैं वो रद्दी में ही जाती हैं, बिल्कुल। तो इनका सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि इनकी बहुत सारी नॉवेल्स, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी किताबें रद्दी में जाती हैं और इनकी सेल सिर्फ एक बारी, सब इनका सीजन सिर्फ एक बार ही आता है। कब? जब सेशन चेंज होता है।
सेशन जब चेंज होता है तभी इनका वो आता है, सीजन आता है, इसके अलावा कोई सीजन ही है इनका। बट क्या हम अपने प्रोडक्ट्स बेचने के लिए कोई सीजन है हमारा? एलोवेरा मैं आज सर्दी में बेच सकता हूँ, आपको गर्मी में बेच सकता हूँ, दिवाली पे बेच सकता हूँ, होली पे बेच सकता हूँ, कभी भी बेच सकता हूँ। समझ आया पॉइंट? तो इनके पास जब मैं बैठ के आया तो मेरे को और अच्छा लगा, मैंने कहा यार बात तो सही कह रहे हैं।
होगा डिपेंड
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब आई जूते वाले की दुकान, म्यूट कर लीजिए। अब आई जूते वाले की दुकान। अब हमारे पास घर के पास अच्छे जूते वाले की दुकान भी है। एक सेकंड रुकिए।
अच्छी है। जो काम हमदर्द का इम्यूटोन पे रिव्यू भी दो और उसको खुद यूज भी।
हाँ, तो अब आ गई जूते वाले की दुकान। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो इन जूते वालों के साथ है, मैं आपको बता रहा हूँ। उसने सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या बताई कि कस्टमर ना बहुत शाना है, या फिर कस्टमर को सेटिस्फाई करना ना जूते की शॉप पे बिल्कुल ईजी नहीं है। कहता वो कैसे, हम कितनी वेराइटीज ले आए, पहली बात तो उनको वेराइटीज दिखाएंगे, हमने बीस जोड़ी उनको शूज दिखाए, उसको एक शू वो पसंद आएगा, हाँ जी ये बिल्कुल सही है, ठीक है। अब बात पता कहाँ फंसेगी, साइज की। दस नंबर, पांच नंबर, छह नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर। वो कहता भाई शुभम भाई मेरा इतना दिमाग खराब हो जाता है ना कि जिसको कोई जूता पसंद आया तो उसका साइज नहीं है, जिसको साइज मिल गया उसको वो कलर नहीं मिल रहा जो उसको चाहिए। हम चाहे सारे कलर ले आए लेकिन कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती रहती है। तो भले ही दूर से बूट्स वाले के जो शोरूम होते हैं वो चमकते दमकते दिखते हैं, बट और इनका मार्जिन अच्छा होता है, नो डाउट मार्जिन बहुत अच्छा खींचते हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कस्टमर को सेटिस कस्टमर सेटिस्फाई नहीं हो पाता। यार आठ नंबर का पहनूं, नौ नंबर का पहनूं, सात नंबर का पहनूं, दस नंबर का पहनूं, ग्यारह नंबर का पहनूं, बट क्या एलोवेरा जेल पीने में या हनी पीने में हमें किसी नंबर की जरूरत है? एक पचास साल का आदमी, एक पचास किलो का आदमी भी हनी पी सकता है, एक सौ किलो का आदमी भी हनी पी सकता है। जिसका पैर का नंबर दस हो, आठ हो, पाँच हो, कोई मतलब नहीं है, हर कोई कंज्यूम कर सकता है। यहाँ चीज देख के मुझे और ज्यादा कॉन्फिडेंस आया कि नहीं यार हमारा बिजनेस फिर भी बहुत ईजी है एज कंपेयर टू इन जूते वालों से। Have you got the answer? चलिए मैं वो चीजें बता रहा हूँ जो एक्चुअल उन्होंने मेरे को बताई कि यार प्रॉब्लम ये है भाई, लोगों को दिखता है बहुत मजा आ रहा है लेकिन एक्चुअल क्या है ये। चलिए आगे चलते हैं। अब आई बैग की शॉप। सबसे ज्यादा लेडीज जो दिमाग खराब करते हैं ना वो बैग चूज करने में करती हैं, मैं बता रहा हूँ। कलर ही पसंद नहीं आएगा उन्हें, किसी का डिजाइन सही नहीं, किसी की चैन सही नहीं, किसी की कुछ सही नहीं, किसी की कुछ सही नहीं। वो एक्चुअल मेरे को ऐसे ही बता रहा था कि यार लेडी नो डाउट मार्जिन अच्छा होता है, मार्जिन बढ़िया खींच लेते हैं लेडीज से ही, लेकिन इनको लेडीज को कन्विंस करना कोई आसान काम नहीं है। पहली बात तो कलर, फिर आ, आ, जो मटेरियल है इसका वो, फिर चैन कहाँ पे है, फिर चैन कितनी चाहिए, दो चैन नहीं चाहिए मेरे को, एक ही चैन चाहिए, जिसको तीन चैन चाहिए उसको चार चैन नहीं चाहिए, ये भी प्रॉब्लम। फिर कलर मैच, ये ये मेरी उस सैंडल से मैच करेगी कि नहीं, या फिर ये इससे मैच करेगी कि नहीं। तो इस टाइप की उन्होंने जब मुझे प्रॉब्लम्स बताई ना, तो जैसे ही मैंने इन चीज़ों को अपने एफएलपी से कंपेयर किया, मेरे को लगा यार हमारी तो कैसी भी प्रॉब्लम ही नहीं है।
हमारे सामने कोई लड़की काली हो, गोरी हो, हरी हो, पीली हो, मोटी हो, काली हो, हनी तो पी सकती है ना, एलोवेरा जेल तो पी सकती है ना, नेक्टर तो पी सकती है ना। कितना ईजी हो गया सोचिए। हमें इतनी वैरायटीज रखने की जरूरत ही नहीं है, इतना दिमाग खराब करने की जरूरत ही नहीं है। एक ही चीज पे कन्विक्शन कर लोगे ना, हम कुछ प्रोडक्ट्स अगर पकड़ लें और उन्हीं पे कन्विक्शन अगर बना लें, ज्यादा लफड़ा पालने की जरूरत नहीं है। बट इन सब में बहुत लफड़ा है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये मैं कुछ अपने बिल्कुल पर्सनल एक्सपीरियंसेस आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल जो ग्राउंड रियलिटी के एक्सपीरियंसेस हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। आगे चलते हैं। अब एक सैलून वाला, आपको क्या लगता है सैलून वाले की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी? चलो आप बताइए, कोई बताना चाहेगा सैलून वाले की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी? दिख तो अच्छा रहा है कि बहुत बढ़िया है सब, ये सब चीजें, ये सब चीजें, लेकिन प्रॉब्लम क्या होगी?
एक कस्टमर में टाइम भी काफी लगता है।
अ-
एम्प्लॉयज भी बहुत
बहुत बढ़िया,
अच्छे स्टाफ चाहिए और एम्प्लॉय मतलब स्टाफ को आना भी चाहिए वैसा हेयर कट देना, मतलब एक्सपीरियंस नहीं हुआ तो कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं होगा।
सारे चाहिए।
बिल्कुल।
कस्टमर
ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग हेयर स्टाइल चलती रहती है उनके लिए न्यू न्यू एम्प्लॉय वो चाहिए दिखाने के लिए करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल,
और इसको
देखिए
रेट्स एरिया के अकॉर्डिंगली फिक्स करने पड़ते हैं।
एक चीज होती है कि जिससे आप बाल कटवाते हैं, आप चाहते हैं कि वही बंदा बाल कटाए हर बारी, नए बंदे से बाल कटवाना नहीं चाहेंगे, तो उसमें भी बड़ी दिक्कत होती है।
बिल्कुल बिल्कुल, एग्जैक्ट एग्जैक्टली पॉइंट। ये जो एक शफकन ने बोला और इन्होंने बोला, सब दो पॉइंट उसने मेन बोले। तो सबसे बड़ी बात है, जो बंदा एक बार बाल कहीं से कटवा के चला गया और वो अगली बार उसको बंदा नहीं मिला, वो बाल नहीं कटवाएगा। दूसरी चीज, ये दिखता तो बहुत अच्छा है बट इनको बहुत साफ सफाई रखनी पड़ती है यहाँ पे। मैं आपको बता रहा हूँ, आप किसी ऐसे सैलून में कभी नहीं जाओगे जहाँ पे गंदगी रहती है या फिर इसके टूल्स अच्छे नहीं होते हैं। इनको बहुत अपना खर्चा करना पड़ता है, प्लस मैन पावर बहुत लगती है यहाँ पे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक एक इंसान पे जो शफकन ने बोला, एक एक इंसान पे बहुत ज्यादा टाइम लगता है। मान के चलो कोई हेयर कट करने आ गया, कम से कम आधा घंटा चाहिए, थर्टी मिनट्स चाहिए चाहिए उसको। और थर्टी मिनट्स में हम शायद पांच लोगों को ज्वाइन भी करा सकते हैं। वो थर्टी मिनट्स में सिर्फ दो सौ रुपये कमा रहा है बाल कटा के, और वो भी मेन ओनर नहीं काट रहा, वो कोई और काट रहा है। जो मेन ओनर को दो सौ रुपये मिलने वाले हैं उसमें से कुछ परसेंटेज उसका भी है। इलेक्ट्रिसिटी जा रही है, वो सब जा रही है, वो तो सब जा ही रही है, वो अलग जाए, अलग बात है। बट हम अगर इसी बिजनेस को अपनी चीज में सोच के देखें, अब मैंने इसको कैसे कंपेयर किया, मैं एक हफ्ता पहले, मतलब एक महीने पहले सॉरी, बाल कटा रहा था। <clears throat> तो मैं ऐसे फोन में लगा हुआ था ऐसे, और वो पीछे मेरे बाल काट रहा था पूरा, तो अप्रोक्स तीस मिनट ही लग गए। और सही बता रहा हूँ, उस तीस मिनट में मैंने एक प्रोस्पेक्टिंग क्लोज कर दी थी। वहां से मेरे दिमाग में आइडिया आया, यार मैंने थर्टी मिनट्स में एक प्रोस्पेक्टिंग क्लोज कर दी और ये बंदा थर्टी मिनट से मेरे बाल ही काट रहा है।
और कमीशन सोचो ये मैं इसको दो सौ रुपये दूंगा, मेरे को क्या आ रहा है, क्या आने वाला है। तो कंपेरिजन देखो यहाँ पे, तो इससे भी जब मैंने कंपेयर किया ना, यहाँ से भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि यार हमारा बिजनेस ही बहुत बढ़िया है, क्योंकि थर्टी मिनट्स कौन लगाएगा और इतना मैन पावर कौन रखेगा। क्या हमें फॉरएवर में रहने के लिए किसी मैन पावर की जरूरत है? क्या किसी ने अपना असिस्टेंट रख रखा है? क्या किसी को कुछ, कोई, किसी के पास कोई एडिटर है?
नहीं।
आगे जब आप बड़ा खेलोगे तो आप रख सकते हो, बट अभी किसी के पास जरूरत, कोई जरूरत है? किसी को टू सी कराने के लिए कोई, आ, कोई आपको एडिटर की कोई मैन पावर की जरूरत है? किसी को भी प्रोडक्ट देने के लिए मैन पावर की जरूरत है? प्रोडक्ट भी खुद बना बनाया मिल रहा है आपको, तो मार्केटिंग ही तो करनी है। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, जिसकी वजह से मैं इस बिजनेस को लेकर और कन्विक्टेड हुआ। अब आई कपड़े की बात। <clears throat> ये लोग भी सबसे ज़्यादा परेशान है मार्केट में। हाँ I know, इनको परेशानी इसलिए झेल लेते हैं क्योंकि इनका जो मार्जिन होता है वो अच्छा होता है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का मार्जिन होता है। कोई भी एक शर्ट तीन सौ की आई, छः सौ की बिकती है, पाँच सौ की बिकती है। बट आजकल लोग इतने चूजी हो चुके हैं। दूसरी चीज़, जब से ऑनलाइन आया है, <clears throat> ऑफलाइन कपड़ा लोगों ने लेना बंद ही कर दिया है। मतलब अच्छी सिटीज़ की मैं बात बता रहा हूँ, लोग बहुत कम पसंद करते हैं लेके आना। लोग नायका खोलेंगे, लोग आजियो खोलेंगे, लोग मिंत्रा खोलेंगे, अरे सेल चल रही है फिफ्टी परसेंट उठाओ, और दो हज़ार रुपये की चीज़ पीटर इंग्लैंड की जो शर्ट है वो हज़ार की मिल रही है, उठाओ। जनता जाना पसंद नहीं कर रहा बिल्कुल भी। और दूसरी चीज़, आजकल ऑनलाइन की वजह से कैसे परेशान हो गए हैं लोग। एक आता है आजियो में कोई सेल चल रही होगी, बंदा स्क्रीनशॉट खींचेगा, भाई साहब मुझे ये वाली शर्ट चाहिए। अब इस बंदे ने चाहे हजार शर्ट रख रखी हो, लेकिन उसको यही शर्ट चाहिए जो वो फोटो खींच के लाया। अगर मिली तो ठीक, नहीं तो जाएगा ही नहीं। तो वो कह रहा मेरे पास दिन में सेवेंटी टू एटी परसेंट लोग ऐसे ही आते हैं जो ऑनलाइन से फोटो खींच के लाते हैं। ऑनलाइन में उल्टे सीधे वहाँ पैसे लिखे होते हैं, वो हमसे एग्जैक्ट हमसे चीज़ मांगते हैं और इससे भी सस्ती कहते हैं। अगर बाई चांस मैच भी कर गई तो कहते हैं ऑनलाइन ही मिल रही है पाँच सौ की, तो आप साढ़े पाँच सौ की क्यों दे रहे हो? तो वो वैसे भी नहीं लेते हैं। तो बहुत एक तगड़ा एक ये कह सकते हैं एक बहुत अच्छा कंपटीशन आ गया है मार्केट में अभी जब से ऑनलाइन आया है कि लोग अपने कपड़े भी नहीं बेच पा रहे हैं। बट सोचिए यही हमसे कंपेरिजन करें तो पहले प्रॉब्लम होती थी फॉरएवर में कि फॉरएवर के प्रोडक्ट सस्ते दिखते थे फ्लिप फ्लिपकार्ट अमेजन पे, बट अभी देखिए एमआरपी पे दिखते हैं पूरे। अगर फ्लिपकार्ट अमेजन पे बाई चांस किसी ने गलत तरीके से प्रोडक्ट्स डाल भी रखे हैं ना, तो वो भी हमें एमआरपी पे मिलते हैं पूरे। तो प्रोडक्ट हमारे पास ही सस्ता है। तो सोचिए कस्टमर बेस किसका ज़्यादा बढ़ना चाहिए, हमारा कि उनका। तो जब मैंने कंपेयर किया कि यार इसको कहते हैं भसड़, कि एक अब इसमें भी एक्सेल, अब साइज की भी बड़ी ये प्रॉब्लम है। यहाँ पे एक्सेल किसी के एम आता है, किसी के एक्सेल आता है, किसी के डबल एक्सेल आता है, किसी के एल आता है। क्या इसमें कोई एक्सेल एक्सेल डबल एक्सेल कुछ है? या फिर आरजी प्लस की अगर मैं बात करूँ, इसमें कुछ एक्सेल डबल एक्सेल है? छोटे से बड़ा बच्चा हर कोई पी सकता है। तो इस तरह की जो सिरदर्दी है ना, सिरदर्दी का बिजनेस ही नहीं है अगर बिजनेस किसी को करना आ गया तो। तो ऐसे मैं अपना कन्विक्शन बढ़ाता हूँ ये सारी चीजें देख के। चलिए आगे चलते हैं। अब आगे मेडिसिन की बात। मेडिसिन में कोई बताना चाहेगा?
ये एक मेडिकल स्टोर वाले को क्या प्रॉब्लम है?
मेडिसिन वैरायटी बहुत ज्यादा है, बहुत
एक्सपायरी होने के बाद एक्सपायरी होने के बाद यूज नहीं कर सकते उसको।
चलिए और,
वैरायटी बहुत ज्यादा है इसके अंदर,
चलिए और,
और भी डिस्काउंट भी देना पड़ता है इसके ऊपर इन लोगों को। कंपटीशन बहुत ज्यादा है क्योंकि केमिस्ट शॉप बहुत ज्यादा एरिया में खुली होती है, तो जो डिस्काउंट देता है लोग वहीं पे जाते हैं।
बिल्कुल
यहाँ भी बहुत से एम्प्लॉयज रखने पड़ते हैं, अकेले नहीं चला जा सकता।
बिल्कुल बिल्कुल। तो यही सारी चीजें जैसे बताया। <clears throat> सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो एक किसी मेरे केमिस्ट शॉप वाले ने बताई, यार हम तो स्टॉक रखते रखते परेशान हो गए, या तो हम तो वेराइटीज रखते रखते परेशान हो गए। मतलब दिन में वो कम से कम 500 दवाइयों की नेम लिखते हैं कि जो उनके पास नहीं है, कस्टमर ने आके उनसे मांगी। सॉल्ट प्रॉपर नहीं मिलता उनको प्रॉपर, एक, एक चीज तो कमीशन मार्जिन नो मार्जिन बढ़िया है, प्रॉफिट बहुत बढ़िया रहता है। एक एक्सपायर हो गया तो खराब। तीसरी कंपटीशन सबसे ज्यादा है इस बिजनेस में। आप हर एक गली में दो मेडिकल स्टोर देख लोगे, हर एक गली में दो मेडिकल स्टोर। लेकिन मेडिकल स्टोर किसका चल रहा है? जिसको डॉक्टर प्रेस्क्राइब करता है, वही वहां चले जाना। बाकी सब खाली बैठे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। वो सिर्फ वेराइटीज पूरी कर रहे हैं या फिर कुछ वेराइटीज लेके बैठ गए कि बिका तो ठीक, वरना कोई बात नहीं। तो ये सारे प्रॉब्लम है एज कंपेयर टू अगर हमारे मैन पावर रखनी पड़ती है मेडिकल स्टोर में, हमारे पास हमें कोई मैन पावर रखने की जरूरत नहीं है। और लोग हमें भी ऐसा डॉक्टर की तरह ट्रीट कर सकते हैं। <clears throat> जैसे हमारी टीम में एक सीपी मीना है, लोग उसको मैसेज करते हैं, हाय डॉक्टर मेरे को ये प्रॉब्लम है, आपके पास कोई सॉल्यूशन है क्या? सोचिए, इन्हीं प्रोडक्ट्स का यूज कर करके। तो यहाँ पे इस सारी भसड़ से देखना ना कितना, कितनी वैरायटी रखी है, इनके नाम याद करते फिर फिर कॉसवेट, जीएम, फलाना, पैरासीटामोल, ये सब चीजें हमें क्या याद रखने, मुश्किल से 20 प्रोडक्ट के नाम याद रखने हैं बस। और यहीं कंपेरिजन करें इनसे तो कितना डिफरेंस आप खुद सोच के देखिए। तो मैंने ये सब चीजें खुद जाके एनालाइज करी हैं, खुद ज़्यादा एक्सपीरियंसेस करी हैं, एक्सपीरियंस करी है, तभी मैं आपको ये सारी चीजें बता पा रहा हूँ कि हमारा बिजनेस बहुत आसान है। किसी आइसक्रीम पार्लर <clears throat> में अगर बात करें, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? चलो बढ़िया तो है, अच्छा दिख रहा है, सब कुछ है, बट प्रॉब्लम क्या है?
खराब होने का डर ज्यादा रहता है क्योंकि
रेफ्रिजरेशन की ज्यादा रिक्वायरमेंट है।
पहला ही पॉइंट उसने बोला, उसने पहले ही एक पॉइंट बोला, सबसे बड़ी बात, भाई अगर दो दिन लाइट नहीं आई ना तो लाख रुपए का माल जीरो हो जाएगा बिल्कुल। सोचिए कितना रिस्की गेम है। दो दिन लाइट नहीं आई, बल्कि एक दिन गर्मी इतनी हो रखी है, एक दिन लाइट नहीं आई, रेफ्रिजरेटर बंद हो गया ना, तो ऐसी स्मेल आने लग जाती है रेफ्रिजरेटर से, ये सारी एक मिनट में खराब, मतलब एक दिन में खराब हो जाती है सारी की सारी। बट क्या हमारे इस प्रोडक्ट को रेफ्रिजरेटर की जरूरत है? इसे गर्मी में रख लो, सर्दी में रख लो, कैसे भी रख लो, ये बिल्कुल खराब नहीं होगा। और ये जो आइसक्रीम्स होती है ना, ये सात से आठ दिन के अंदर खराब हो जाती है अगर ये टाइम पे नहीं बिकी तो। तो सोचिए एक आइसक्रीम पार्लर वाले के ऊपर कितना प्रेशर रहता हो कि भाई मेरे को कैसे भी करके एक डेट से पहले इनको बेचना है, बेचना ही है एनी how, क्योंकि नहीं बेचा ना तो रिस्क है, प्रॉपर लॉस है मेरा, प्रॉपर लॉस। बिक गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो दूसरी चीज सीजनल है। क्या सर्दियों में कोई आइसक्रीम खाता है? होते हैं कुछ खुराफाती लोग, पाँच परसेंट लोग खाते हैं, बट नाइन्टी फाइव परसेंट लोग नहीं खाते हैं, गर्मियों में ही खाते हैं। बट क्या हम अपना आर जी प्लस कुछ ऐसा है क्या कि सर्दियों में ही यूज़ करेंगे या फिर गर्मियों में यूज़ करेंगे या फिर कभी भी यूज़ कर सकते हैं? कभी भी यूज़ कर सकते हैं। इसलिए मुझे ये चीज़ देख के और अच्छा लगा कि मैंने कहा नहीं यार, we are in a right business. Car की बात करते हैं, चलो कार का या फिर ऑटोमोबाइल का कोई भी एक शोरूम होता है, उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है?
रेंट बहुत हाई होता है इनका, और स्टाफ भी बहुत मतलब सैलरी अच्छी देनी पड़ती है, उसे रखना पड़ता है।
दो चीज़ तो आपने बहुत अच्छी बोली। एक तो सच में आ, कोई भी इतना ईजी नहीं है, पहली बात तो कोई ऐसी ऑटोमोबाइल शॉप खोलना, ठीक है। दूसरी चीज़ स्टाफ तो हैवी रखना ही पड़ेगा, स्टाफ हर तरह का रखना पड़ेगा आपको। एक तो सेल्स वाला रखना पड़ेगा जो पढ़ा लिखा लगे, एक कुछ मैकेनिक्स आपको रखने पड़ेंगे। उसके बाद भी आजकल लोगों का झुकाव हो गया है सेकेंड हैंड कार पे। मुझे खुद ओनर्स ने बताया कि आजकल लोग नई कार लेते हुए डरते हैं, वो सोचते हैं कि पुरानी कोई सेकंड हैंड कार मिल जाए। तो सबसे बड़ा लॉस, अभी हमारे घर के आसपास भी मारुति का शोरूम खुला था, टाटा का, दोनों बंद हो गए। क्यों? सेल ही नहीं निकल रही भाई, आइटम ही नहीं बिक रहा। और आदमी ये भी सोचता है कि यार <coughs> अगर मुझे कोई गाड़ी लेनी है तो किसी बड़े शहर से जाके लेते हैं, दिल्ली से, हरियाणा से लेते हैं लोग, छोटे शहर से लेना ही पसंद नहीं करते, पता नहीं क्यों। तो ऐसी भी चीज़ें हो रही हैं। बट क्या ये सोच के चलिए कि क्या इतना बड़ा स्पेस लेने की ज़रूरत है हमारे Forever Living Products में? क्या हमें ऐसे एम्प्लॉयज रखने की जरूरत है हमारे Forever Living Products में? फॉरएवर में फॉरएवर ने तो ऑलरेडी वो सब काम करके दे दिया है। फॉरएवर ने हमें अपना डिस्ट्रीब्यूटर बना के लोगों के सामने खड़ा कर दिया। इससे आसान बिजनेस क्या होगा? आप खुद सोच के देखिए ना कि अगर आप इस एक जो सामने गैरेज आपको दिख रहा है इसके मालिक होते हैं, काम नहीं चल रहा होता, क्या करते हैं आप? रेंट रेंट जा रहा होगा पांच लाख रुपए महीना, कहाँ से लाओगे पांच लाख रुपए महीना?
फ्रस्ट्रेटेड हो चुकी
पांच लाख रुपए महीना और दो लाख रुपए पूरी सैलरी जा रही होगी सबकी, और एक, एक लाख रुपए का ये जा रहा होगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल जा रहा होगा।
और साथ में ओवर हेड से बहुत पड़ते हैं, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, पानी, बिजली, सब कुछ होता है इसमें।
तो सोचे दस लाख रुपए डेट में जा रहा है, अगर दो गाड़ी भी नहीं बिक रही तो फिर इंसान अपना सर ही पकड़ के बैठेगा ना। बट क्या इस टाइप का प्रेशर हमारे यहाँ कुछ है? मान के चलो किसी ने आज टू सी भी कर ली, तो क्या उसे किसी बात का डर है कि कंपनी मेरे पीछे भाग रही है, प्रोडक्ट्स मेरे खराब होने वाले हैं, या फिर कोई मेरे साथ ज्वाइन नहीं करेगा, लोग मेरे को पकड़ लेंगे, फला कुछ कुछ भी। क्या मेरा रेंट जा रहा है, मैंने फॉरएवर से कुछ प्रोडक्ट्स ले लिए तो मेरा रेंट जा रहा है, मेरी इलेक्ट्रिसिटी जा रही है, मुझे एम्प्लॉय का खर्चा देना, कुछ कुछ खर्चा है? कुछ भी खर्चा नहीं है। तीस हजार में इतना जबरदस्त बिजनेस एक फॉरएवर कंपनी आपको दे रही है निकाल के, ठीक है। तो मैं अपना दिमाग ऐसे चीजों में लगा के, नेगेटिविटी मेरे को भी आती है, है ना, ऐसा कोई बिजनेस नहीं है जिसमें नेगेटिविटी ना आती हो, फॉरएवर में कुछ ना कुछ लूप होल्स होंगे, बट मैं अपने उन लूप होल्स को या फिर दूसरे बिजनेस को कंपेयर करके दूसरे बिजनेस के लूप होल्स पे अपनी फॉरएवर की पॉजिटिविटी लगा के देखता हूँ, सो that मेरे को क्लियर विजन दिखता है कि नहीं यार, I am doing a right thing, ठीक है। पार्लर वाले, चलो पार्लर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी, चलो बताइए।
जो ब्यूटी पार्लर्स होते हैं।
कस्टमर कस्टमर सेटिस्फेक्शन
बिल्कुल,
वही सेम जो जेंट्स के पार्लर में है, वही लेडीज के पार्लर में है।
जेंट्स के पार्लर में फिर भी कम दिक्कत है, जेंट्स तीस
हाँ, कम दिक्कत लेडीज
इसमें इसमें तो और भी ज्यादा टाइम लगेगा।
बहुत इन्वेस्टमेंट लगती है।
इसमें होता है बहुत इन्वेस्टमेंट लगेगी, और आपको स्किल्ड एकदम तगड़े इंसान चाहिए कि वो आईब्रो बना रहा है ना वो ढंग से ही बनाए, क्योंकि आईब्रो एक बार कट गई <laughs> तो आपका पूरा पार्लर डूब सकता है। मानते हो कि नहीं? क्योंकि एक किसी लड़की की अगर आईब्रो कट गई तो सोचिए उसके लिए एक भूचाल आ जाएगा वहां पे। तो कितने स्किल्ड हमें वर्कर चाहिए,
और उसने बोल दिया ना किसी को यहाँ से मत जा रहा तो कोई तुम्हारा जाएगा नहीं वहाँ पे।
दोबारा जाएगा नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे भी बहुत सारा खर्चा है अगर कंपेरिजन करें अपनी Forever Living Products में। चलिए अभी चलते हैं जूस वाले की दुकान पे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है जूस वाले ने मेरे को क्या बोली, जो कि मेरे को दिल को छू गई। कह रहा भाई जूस में मार्जिन बहुत बढ़िया है, सब कुछ बहुत बढ़िया है, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है जूस की दुकान में क्या है कि अगर दो दिन भी दुकान बंद हो गई तो जितना मटेरियल लग के सारा खराब हो जाएगा। जितने भी संतरे, अनार, मौसम्बी, जो चीजें मैंने रख रखी है अंदर, दो दिन भी अगर दुकान बंद हो गई ना, बंद रह गई, मैं बंद नहीं कर सकता, मेरा सारा आइटम खराब हो जाएगा, चाहे वो रेफ्रिजरेटर में ही क्यों ना रखा हो। सोचे इस बात की, इस बात की उसने बातें बताई। दूसरी चीज, लोगों को तरह तरह की वैरायटी चाहिए, यार ये अच्छा नहीं लग रहा, वो अच्छा नहीं लग रहा, ये अच्छा नहीं लग रहा, वो अच्छा नहीं लग रहा। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम फिर भी यहाँ पे यही है कि आप दो दिन भी अपनी दुकान बंद करके नहीं देख सकते। और दूसरी चीज, एक जूस बनाने वाला भी होता है, सबको किसी एक पर्सन का ही जूस पसंद आता है, वो चला गया तो, तो क्या होगा। बट यही अगर हम कंपेरिजन करें, मैं कह रहा हूँ दो दिन क्या, आप दस दिन काम मत करो फॉरएवर में, क्या आपका कुछ खर्चा हो रहा है या फिर क्या आपकी कुछ दिक्कत हो रही है या फिर क्या आपका प्रोडक्ट खराब हो रहा है। अगर दस दिन क्या एक महीना भी काम नहीं करते हो तो क्या कोई आपको कुछ कह रहा है यहाँ पे? You are free, but these type of business आपको फ्री नहीं करते हैं बिल्कुल। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब एक इलेक्ट्रॉनिक्स वाले की शॉप, मैं मेरी भी इलेक्ट्रिकल की शॉप है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या होती है कि पंखे आपको दिख तो रहे हैं, ठीक है, सौ डेढ़ सौ रुपये पंखे बच भी जाते हैं, बट इनकी सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या आती है, गारंटी मार लेती है इनकी, इनकी दो साल की गारंटी है, और एक पंखा कोई ढंग की कंपनी का भी अगर हो और साल में एक बार जरूर खराब होता है। अब वो जो रिप्लेसमेंट का चक्कर होता है ना, वो बहुत खराब होता है। आपने अपने घरों में देखा होगा कुछ एलईडी बल्ब्स आते हैं, वो एक साल की गारंटी आती है जिनकी, कुछ कुछ एलईडी बल्ब्स होते हैं, आपको देखा होगा, एक साल की गारंटी होती है उनकी, एक साल के अंदर खराब हो गया, दुकानदार बेचारा बदलता फिर रहा है। तीसरी चीज सबसे बड़ी बात है, वेराइटीज रखनी पड़ती है दबा के। अब सामने इंडक्शन या, या फिर फैन देख रहे होंगे, कोई हेवल्स कंपनी का मांग रहा है, कोई ओरिएंट का मांग रहा है, कोई खैतान का मांग रहा है, कोई क्रॉम्पटन का मांग रहा है, कोई किसी ब्रांड का मांग रहा है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे ब्रांड्स हमें रखने पड़ते हैं किसी भी एक इलेक्ट्रॉनिक्स वाले को अपना बिजनेस चलाने के लिए। बट हमारे पास अगर हनी एक है तो एक ही है।
बस भैया ये ये हमारे पास हमारे पास वेराइटीज नहीं है, लेकिन जितनी तू वेराइटीज बता रहे सबसे अच्छा हनी हमारा ही है। हमें लोगों से ये डिस्कस करना है। तो सोचिए कितना आसान बिजनेस हो गया, रिप्लेसमेंट कुछ है ही नहीं, क्योंकि गारंटी नहीं है कुछ, इनकी गारंटी है, आदमी पर, पर, पर मतलब बदलता बदलता परेशान हो जाएगा। तो इस टाइप की चीज़ें लोगों ने मेरे को बताई, इवन तो मैं भी जब फील करता हूँ तो मेरे को लगता है कि नहीं यार फॉर एवर फिर भी बहुत आसान है as compare to these businesses. Jewellery वाले क्या प्रॉब्लम होगी सबसे ज्वेलरी वालों की?
सीजनल है तो ये शादी में ज्यादा बिकता है, त्योहार पे ज्यादा बिकता है, से जैसे कम बिकता है।
चलिए चलिए बिल्कुल,
बट स्टाफ रखना पड़ता है, पूरे साल रखना पड़ता है, और जो भी खर्चे ओवरहेड पूरे साल को बेयर करने पड़ते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
सर रेट भी ऊपर नीचे होते रहता है तो उसके बाद
सबसे बढ़िया रेट ऊपर नीचे होता, बिल्कुल। और बताइए, सबसे मेन पॉइंट रह गया जो उसने मेरे को बताया, माथा पकड़ गया यार, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है।
और सर कुछ लोग तो ऐसा भी
डिजाइन की डिजाइन डिजाइन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि
सर
न्यू न्यू आते हैं।
सर ज्यादा फोकस कर रहे हैं आजकल।
डिजाइन बहुत रखनी पड़ती है।
सर इसमें कुछ लोग ऐसा भी करते हैं जैसे उनके घर में कुछ ओकेजन रहता है तो ले जाते हैं और फिर वापस लाके भी दे देते हैं कि हाँ उनको नहीं चाहिए।
हम्म,
नहीं सर, गोल्ड इतना महंगा हो गया ना, सब गोल्ड नहीं लेते, सब आर्टिफिशियल पे फोकस कर रहे हैं, मैचिंग लेते हैं कपड़े का।
ये देखो ज्वेलर, ये देखो ज्वेलर की भाई बोली एकदम, उनको पता है ये सब चीजें।
ये मेन बात। हाँ सर, हम लोग खुद फोकस करते हैं कि हम मैचिंग लेना चाहते हैं ना, गोल्ड फिर लेना नहीं चाहते, एक ही डिजाइन एक ही कलर।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है, ये साइज उसने बताई, सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है उसने क्या बताई? भाई अगर चोरी हो गया तो क्या होगा?
हम्म,
<laughs> सबसे बड़ी प्रॉब्लम उसने मेरे को ये बताई कि रोज दुकान पे जब ताला ला के घर जाते हैं, सुबह आके ना दस बार माथा चूमते हैं कि बस मेरी तिजोरी में मेरा सोना रखा हो, ऐसा ना हो कि तिजोरी उड़ा दी किसी ने, क्योंकि ऐसा होता है, बहुत चोरियां होती हैं सोने चांदी की दुकानों पे। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। बट चुरा लो भाई, कहाँ ले जाओगे, काम ही आएगा तुम्हारे। लेकिन क्या इसको कोई चुराना चाहेगा? सोचिए कितने सिक्योर बिजनेस में हम हैं। कोई हमसे क्या चुरा सकता है? क्या कोई हमारी नॉलेज चुरा लेगा? नहीं। क्या कोई हमारा डाउनलाइन चुरा लेगा? नहीं। क्या हमारे कोई प्रोडक्ट चुरा लेगा? चुरा ले भाई, क्या कर लेगा ज्यादा ज्यादा। तो सोचिए यहाँ से भी किसी भी तरह का लफड़ा ही नहीं है हमारे इस बिजनेस में, अगर इंसान ढंग से इस बिजनेस में करना चाहे तो। ठीक है, अब स्कूल की बात चले, कोई अगर आपके दिमाग में किसी का आता होगा यार स्कूल खोलते हैं, एक स्कूल में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है?
स्कूल के सिर्फ लैंड एक तो लेना गवर्नमेंट से कंसेशन रेट पे, फिर वो उसके नॉर्म्स को पूरे करना, फिर सारी जो अ, जो भी लोकल गवर्नमेंट बॉडी के जो रूल्स है उसको थोड़ा दिक्कत होती है फॉलो करने में।
फिर सब कर लिया, बच्चे नहीं आ रहे, रेपुटेशन नहीं बन रही आपके स्कूलों की, तो बच्चे नहीं आएंगे, टीचर्स कैसे पढ़ा रहे हैं, सब पे डिपेंड करता है, बहुत सारी चीजें हैं।
सबसे मेहनत का काम है स्कूल का काम करना, मैं आपको बता रहा हूँ। स्टार्टिंग के दस साल एटलीस्ट, दस साल के बाद ये मक्खन हो जाता है, लेकिन दस साल से पहले पहले सबसे पहली बात, कम से कम पचास तरह के तो डॉक्यूमेंट चाहिए एक स्कूल का रजिस्ट्रेशन कराने में भी, और हर एक डॉक्यूमेंट को साइन कराने के लिए भी आपको घूस देनी पड़ेगी। मेरे चाचा ने स्कूल खोला है, अब मेरे सामने ही खोला था उन्होंने, मैं आपको बता रहा हूँ हर एक डॉक्यूमेंट पे ना खूब साइन होते थे, और जिनको कुछ करना पड़ता था कुछ ना कुछ अंडर द टेबल जाता था उनको, वो बिना अंडर द टेबल के मानते, मतलब साइन ही नहीं करते थे। सोच के देखिए तो कितना तगड़ा इन्वेस्टमेंट है एक स्कूल खोलने के बाद। तो लैंड चाहिए, फिर ये आपको पूरी प्रॉपर्टी बनानी है, उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे होने चाहिए, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स अगर पूरे नहीं हुए ना आपके, स्कूल कभी भी बंद हो सकता है। तो सोचिए कितना एक रिस्की बिजनेस है स्टार्टिंग में करने हैं। पहले अब दूसरी बात इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी, और तीसरी बात अगर बच्चे नहीं आए ना तो खून के आंसू रोने पड़ जाएंगे। बट
और एक चीज मैं ऐड करूंगा साथ में, आज की डेट में स्कूल खोले तो हाईटेक स्कूल होना चाहिए, ये नहीं कि आपने वैसे ही खोल दिया तो ऐसे बड़े तो यार पड़ोस में खुला हुआ मैंने वहां जाएंगे, तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होनी चाहिए इसके अंदर, उसमें बहुत ज्यादा खर्च होता है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो ये सारी चीजें हैं, अगर कंपैरिजन करें, एक स्कूल जितना कमाता है ना, एक यहाँ पे फॉरएवर में एक मैनेजर, एक सीनियर मैनेजर, उसकी टीम अच्छी बनी हुई है, वो यहाँ पे आराम से कमा सकता है स्कूल जितना, और बिना किसी एफर्ट के। तो ये पावर लगती है मुझे फॉरएवर में एज कंपेयर टू दिस. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब फर्नीचर वालों के लिए चलते हैं। फर्नीचर वालों को क्या प्रॉब्लम आती होगी?
सीजनल प्रोडक्ट है ये भी, और एक परिचय ले लिया तो दस साल चल रहा है तो बार बार लोग लेते नहीं है,
बिल्कुल।
तो वही है, अपग्रेड करना हो तो लोग चेंज करते नहीं तो फिर नहीं करते या त्योहारों पे।
दूसरी चीज, एक तो सबसे बड़ी बात जो उसने मुझे बताई, सबसे बड़ी प्रॉब्लम, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम उसने ये बताई कि भाई साहब, एक तो लोगों, एक तो ऑनलाइन ने ना लोगों का दिमाग खराब कर दिया है। ऑनलाइन ऐसे ऐसे मॉडल दिखाएंगे लोग लैपटॉप पे बना के, जो कि एक्चुअल में बनाना ही मुश्किल है, लेकिन वो लैपटॉप पे डिजाइन, थ्री डी डिजाइन करके दिखाए थे, मेरे को तो ऐसे ही चाहिए। अब लोगों को चाहिए वो। दूसरी चीज, एक बार किसी ने सोफा खरीद लिया, दस साल से पहले वो चेंज नहीं कर रहा। ठीक है। तीसरी चीज, आजकल एक बहुत सारी चीजें वैसी भी आ गई हैं, वो फॉर्म वाली आ गई हैं आजकल चीजें, तो लकड़ी का लोग लेते नहीं आजकल, फॉर्म वाले मतलब धीरे से भी काम चला लेते हैं। तीसरी चीज, सबसे बड़ी चीज, डिजाइन। लोगों को डिजाइन ही पसंद नहीं आ रहे भाई। अब इस बंदे ने मान के चलो किसी एक कोई शोरूम वाला है, इसने बना के रख दिए आठ दस सोफे बना के रख दिए, कोई डेमो के लिए भी चाहिए, बट वो अगर किसी को पसंद नहीं आई क्या करेगा उनका, खुद सोच के देखिए। बट यही अगर कंपेरिजन करते हैं हमारे में, ऐसा कुछ है ही नहीं, कुछ बना के रखना ही नहीं, ऑलरेडी बना बनाया है ये, और जो बना बनाया है वही बिकेगा, क्योंकि इसके अलावा कुछ नहीं है। जो बना बनाया है उसको ही बेचना है, इसके अलावा कुछ है ही नहीं। तो इस तरह से जब मैं कंपेरिजन करता हूँ ना यहाँ पे, ये तो बड़ा रिस्की बिजनेस है फर्नीचर का बिजनेस। कोई चीज बना के रख दी अगर, तो उसको अगर वो, वो मतलब आउट ऑफ द फैशन हो गई तो क्या करोगे?
सर पकड़ के बैठ जाओगे आप।
तो ऐसा भी नहीं है कि आपने एक चीज बना दी उसको दोबारा आप रिपेयर करके री इसको कुछ बना पाओ, ऐसा भी नहीं कर सकते उसको, अब जो बन गया वो।
नहीं, आप, आप करोगे भी ना, उसमें पैसा लगेगा, उसमें ही पैसा लगेगा ना, तो पैसा तो जा ही रहा है, आ कहाँ रहा है।
हाँ।
तो ये सारी चीजें। दूसरी चीज, इन्वेस्टमेंट बहुत तगड़ा लगता है इस फर्नीचर के बिजनेस में। ये सारा फर्नीचर खुद का खरीदना, मैन पावर, लाइटिंग्स, पूरा शोरूम बनाना, मतलब बहुत खर्चा है अगर एज कंपेयर, क्योंकि लोगों ने मुझे एक्चुअली यही बताया। चलिए एक पेट स्टोर अगर आप खोलोगे तो उसमें क्या दिक्कत होगी?
पहले बात तो डॉक्टर की डिग्री चाहिए हमारे को, पेट जो होते हैं ना, उन्होंने क्या बोलते हैं उसको, वेनेटरी, वेनेटरी हॉस्पिटल क्या होते हैं वो, डॉक्टर होने जरूरी है इसके लिए तो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता,
हाँ।
ऐसा जरूरी नहीं है। हाँ, आप बिठा सकते हो डॉक्टर, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है। चलो मैं उसने बताता हूँ, उसने सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या बताई मुझे। एक गया था मैं एक के पास, तो उसने बताया कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम बताई यहाँ पे इस बिजनेस में क्या है कि हम फ्री नहीं है बिल्कुल भी। मान के चलते हैं किसी के कैट है, पपीज हैं, कुछ फिशेज हैं, वो दो दिन के लिए भी अपना स्टोर बंद नहीं कर सकते। फिशेज को प्रॉपर टाइम पे ऑक्सीजन चाहिए, खाना चाहिए, जितना भी अंदर बच्चे हैं, कैट है, डॉग है, उन सबको प्रॉपर खाना चाहिए, तभी वो एक्टिव दिखेंगे, तभी वो बिकेंगे। तो ये सबसे बड़ा रिस्की बिजनेस ऐसा है कि एक बंदा फ्री नहीं है बिल्कुल भी, और दो से तीन लोग ऐसे चाहिए बिल्कुल जो पेट से बहुत ज्यादा प्यार करते हो, उनको एक्चुअल चीजें पता हो, क्योंकि मछलियां बीमार होती हैं, है ना, बहुत जल्दी बहुत जल्दी बीमार हो जाती हैं, वो मर भी बहुत जल्दी जाती हैं। जितने भी कुत्ते बिल्ली होते हैं ये भी बहुत जल्दी मर जाते हैं अगर उनकी प्रॉपर देखभाल नहीं की जाए तो। तो एटलीस्ट इनके पास तीन से चार लोग ऐसे होने चाहिए जो इनकी प्रॉपर देखभाल करें। बट क्या ये हमारा हीट लोशन कहीं मर सकता है जब तक इसकी एक्सपायरी ना हो? कैसी कोई देखभाल करनी पड़ेगी? मैं इसे फेंक भी दूं चाहे, कैसी कोई देखभाल करनी पड़ेगी? नहीं। बस हमें अपने इस जो हम चीज कर रहे हैं, जो मैंने आपको सेकंड स्लाइड दिखाई प्रोडक्ट्स, इनके एक्सपर्ट बनना है हमें, बाकी कोई दिमाग लगाना ही नहीं। तो ऐसे मैं कंपैरिजन करता हूँ। ऐसी नर्सरी वाले हैं, उनको भी बहुत ज्यादा केयर करनी पड़ती है अपनी चीजों के लिए, है ना, बहुत ज्यादा केयर करनी पड़ेगी, प्रॉपर पानी देना पड़ेगा और कहीं छोड़ के जा नहीं सकते अपने प्लांट को जब तक बिकेगा नहीं। बट हमारे इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। कोई कैफे अगर आप खोलो तो उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? वही चीज जो हमने काफी सारी डिस्कस कर ली है, जैसे कि लैंड चाहिए आपको, प्रॉपर फर्नीचर चाहिए, प्रॉपर लाइटिंग चाहिए, प्रॉपर ग्राफिक डिजाइनिंग जो डिजाइनिंग हो रखी है वो चाहिए, खाने का टेस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि एक बार कोई बंदा टेस्ट करेगा उसको अच्छा नहीं लगा दोबारा नहीं आएगा वो, है ना। दूसरी चीज, आप ही सिर्फ अपने चीज का प्रमोशन कर रहे हो, बट हम फॉरएवर में हम तो प्रमोशन कर रहे हैं, और भी लोग फॉरएवर का प्रमोशन कर रहे हैं। मान के चलते हैं आ, कोई एक ये कोई रेस्टोरेंट खुला है, मान के चलते हैं बिगीज नाम से कोई खुला है, चलिए एग्जाम्पल, तो बिगीज को प्रमोट सिर्फ बिगीज वाले कर रहे हैं और कोई कर रहा है क्या? बट फॉरएवर को हम तो प्रमोट कर रहे हैं, जो लोग फॉरएवर को यूज कर रहे हैं वो भी प्रमोट कर रहे हैं, इवन जो और लोग हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी फॉरएवर को प्रमोट ही कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है कि उनके कस्टमर्स हमारे तक भी आ जाएं, क्योंकि माल तो हम सेम ही बेच रहे हैं ना। तो ऐसे जब दिमाग अगर चलाते हो, अब मैं ऐसे दिमाग चलाता हूँ तो मुझे कहीं ना कहीं बहुत पॉजिटिविटी फील होती है कि नहीं यार, we are in a right direction और we are in a right business.
सो, ये सारी चीजें सोचने के बाद, देखने के बाद क्या आपको लगा Forever is the best platform और नॉट? मैं चाहता हूँ आप सभी लोग एटलीस्ट बताइए कि आपको लगा कि ये सारी चीज कंपेयर करके जिस तरह से मैंने सोचा और मैंने आपको सोचवाने की कोशिश करी, कि आपको समझने का आपको लगा कि Forever is best platform right now in the market, अगर कंपेरिजन करें इतने सारे बिजनेस के साथ, जो कि सिर्फ थर्टी थाउजेंड में स्टार्ट हो जाता है, वो भी थर्टी थाउजेंड में आपको प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं।
बहुत अच्छा बताया आपने, एक जो कंपेरिजन किया बहुत अच्छा था ये, इसी बिल्कुल माइंड ओपनिंग सेशन था आपका। और जो आपने बताया, जिस आप कोई भी ट्रेड ले लो, सैलून ले लो, रेस्टोरेंट ले लो, स्कूल ले लो, सब में प्रॉब्लम्स है। ये तो नहीं है एक या किसी प्रॉब्लम नहीं है, सब में प्रॉब्लम है।
हम्म, हम्म।
और।